नमस्का दोस्तों बोल स्काई मैं आपका स्वागत है स्किन की कई समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए हम में से ज्यादातर लोग तरह तरह के स्किन केर प्रोडक्स का इस्तेमाल करते हैं लेकिन उन में से ज्यादातर प्रोडक्स कैमिकल से भरे होते हैं जिससे ये आपके स्किन को फायदे से ज्यादा नुकसान पहुंचाते हैं। क्या आप जानते हैं चेहरे पर बेसन और दही लगाने से ना सिर्फ तवचा की समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है, बलकि ये कॉंबिनेशन आपको एक साफ और दमक्ती तवचा पाने में भी मदद कर सकता है। कील मुहासे, दाग धब्बे और एजिंग के लक्षनों को कम करने के लिए ये एक असरदार उपचार है। इस वीडियो में हम आपको चहरे पर दही और बेशन लगाने के फाइदे और इसका इस्तिमाल करने का तरीका बताने जा रहे हैं। तो आपको बता दें, ये मुहासो और दाग धब्बे दूर करता है। दही में विटमिन C और लाक्टिक एसेड मौजूद होते हैं जो मुहासो से लड़ने में मदद करते हैं। वही बेशन तवचा की रंगत में सुधार करता है और तवचा को कोमल बनाता है। दोनों ही तवचा पर मौजूद अतरिक्त तेल और डड़ स्किन सेल्स को हटाने में मदद करते हैं और आपको एक दमक्ती तवचा प्रदान करते हैं। इसके लावा जुरिया और फाइन लाइन्स को भी ये कम करता है। दही फ्री रैडिकल से लणने में मदद करता है। रंगत को साफ करने में मदद करते हैं। इससे आपकी तवचा हाइड्रेट रहती है। इसके लावा ये इसके लावा ये इसके लावा नमी बना कर रखता है। ड्राई और बेजान इसके से परेशान लोगों के लिए बेसन और दही बहुत फायदेमन है। क्योंकि ये आपके स्केन में नमी को लॉक करने में मदद करता है। ये सकेन फटने और तवचा में जलन आदी जैसी ड्राई इसके करण होने वाली समस्याओं के लिए एक अच्चू कुपाय है। बेसन तो अच्चा को कोमल बनाता है वहीं दही तो अच्चा को टोन करने में मदद करता है। तो आईए आप जान लेते हैं चहरे पर कैसे लगाएं दही और बेसन। बेसन और दही को एक साथ मिलाकर आप फेस पैक या मास्क की तरह चहरे पर लगा सकते हैं। बेसन और दखी का फेस पैक बनाना बहुत असान है, आपको बस कुछ सरल स्टेप्स को फॉलो करना है जैसे कि सब से पहले आपको दो बड़े चम्मच बेसन लेना है, उसके बाद बेसन में एक दो चम्मच दखी मिलाना है, इसका एक स्मूध पेस्ट बना लेना है, देखें क इसे तब तक चेहरे पर रहने दें जब तक की ये सूख न जाए। उसके बाद थंडे पानी या साधे पानी से धोलें। फिलाल इस वीडियो में इतना ही, अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेर करें और चानल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें।